Hello students, welcome to Geometry School. Students, आपका 3 दिसंबर को एग्जाम है RIMC का, राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज। तो उसमें हमारी ये सीरीज है sure shot current affair. Sure sure shot current affair में क्या है, 200 क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा करंट अफेयर्स के, और ये कंप्लीट 1 ईयर के लिए है। 1 ईयर की जो करंट अफेयर है उसके लिए है। इसमें टोटल मैं 4 पार्ट कराऊंगा। This is set 1, set 2, set 3 और सेट 4। एग्जाम से पहले 3 दिसंबर तक सारे सेट आ जाएंगे। 31 दिसंबर तक मैं सारे सेट अपलोड कर दूंगा। आप इनको थर्टी, अ, थर्टी फर्स्ट, अ, नवंबर, सॉरी, तो 30 नवंबर, नॉट थर्टी फर्स्ट, थर्टी नवंबर तक, क्लियर। तो 3 दिसंबर को एग्जाम है, ताकि आप उसमें देख के जा पाएं। साथ में मैं बता दूं कि करंट अफेयर्स के सबसे ज्यादा अगर क्वेश्चन, भाई देखो अराउंड 25 क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर के। I guarantee you कम से कम 5 से 6 से ज्यादा नहीं, 7, 6, 7, 8 क्वेश्चन यहां से आएंगे। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर का ये मार्क बूस्टर। आपके मार्क्स को पूरा बूस्ट करेगा ये, और श्योर शॉट है भैया, श्योर शॉट, क्लियर। चलिए देखते हैं आज इसको पूरा पूरा इस करंट अफेयर की वीडियो को आखिरी तक वीडियो को तो देखना ही है, देखोगे ही, क्योंकि नहीं फिर बाद में पछताओगे कि सर काश हम सर की जो करंट अफेयर श्योर शॉट देख के जाते तो कुछ नंबर और बढ़ जाते। क्लियर। टारगेट बैच हमारा 1 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। हॉस्टल बैच है भैया, this is not online batch, this is hostel batch. 25 seats हैं इसमें, और ध्यान रखना अभी से एडमिशन हो रहे हैं। आपको क्या करना है, 1 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। अपनी सीट को कंफर्म कर लीजिए। अगर आपने RIMC RMS को अपना बिल्कुल एकदम अपना टारगेट बनाया है तो 1 जनवरी से आपका RIMC का बैच स्टार्ट हो जाएगा। सबके लिए अलग-अलग है, लेकिन फर्स्ट RIMC का स्पेशल 1 जनवरी से बैच स्टार्ट हो जाएगा। 25 सीट्स अवेलेबल हैं, 25 सीट्स। अगेन बाद में आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। यहाँ से इतनी आपको तैयारी करा दी जाएगी, इतनी प्रैक्टिस करा दी जाएगी कि भाई जून वाला जो सेशन आ रहे हैं उसको आप आराम से निकाल जाओगे। तो इस टारगेट बैच में अपने आप को इनरोल करिए। वीडियो अच्छी लगेगी, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक कर लेना अगर आपको लगे हाँ करंट अफेयर मैंने आपको बताया। 100% सिलेक्शन की गारंटी हम हॉस्टल से देते हैं। क्वेश्चनों का भंडार है हमारे सीरीज। आप क्या कर सकते हैं, इनको 6 का ये सारे कोर्स sainik school के लिए अवेल करिए। टेस्ट सीरीज और पूरा कोर्स है ये। ये अशोका पैक है 9th standard के लिए, आप यहाँ से ले सकते हैं कोर्स को। चिनूक और तेजस ये हमारे rastriya military school के लिए पैक है, आप इनको अवेल करिए। ये रुद्र और जैगुआर है RMS के लिए, 9th का RMS का भी एग्जाम 18 दिसंबर को है। भाई RIMC मैं आपको बता दूं, RIMC का एग्जाम 3 दिसंबर को है। सबसे अच्छा फिलहाल आपके लिए ये कोर्स है, ये 1200 का जो आपका हमारा पैक है, किसका, किस क्या है 1200 का मॉक टेस्ट सीरीज, इसको एटलीस्ट आप परचेज करिए, इससे आपकी तैयारी को कुछ ना कुछ तो फायदा मिलेगा ही।
लाइव क्लास, डेमो, हॉस्टल कुछ भी आप अवेल कर सकते हैं। चलिए देखिए, लाइनर रहेंगे, वन लाइनर, कुछ भी इसमें नहीं बताऊंगा मैं, ठीक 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 है, इसमें मैं कुछ तरह ऐसे नहीं बताऊंगा। India defeated Sultan Johor cup 2020, तो किसको? ऑस्ट्रेलिया को। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑस्ट्रेलिया। राइट आंसर क्या है? तो कोई एक्सप्लेनेशन नहीं करूंगा, सीधा सीधा आंसर बताऊंगा, क्योंकि वन लाइनर है, श्योर शॉर्ट है, ज्यादा समय नहीं होगा आपके पास, तो क्लियर। चलिए दूसरा, सुल्तान जो, हाँ भाई इसमें वाले में ये, इस क्वेश्चन में ये बात जरूर बता दूं मैं, सुल्तान जौहर कप का संबंध किससे है, किस खेल से है सुल्तान जौहर कप का संबंध? तो किससे है बच्चों? हॉकी से, ठीक है, फील्ड हॉकी। क्लियर, तो ये इंपॉर्टेंट है भाई हॉकी। ऑस्ट्रेलिया को भारत ने डिफीट किया है, अंडरस्टैंड। चलिए 50वें चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो राइट आंसर क्या? D Y Chandrachud, D Y Chandrachud. Understand, कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा, सीधा सीधा बताऊंगा भाई। CJI chief justice of India, मुख्य जो हमारे न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट के, डी वाई चंद्रचूड़। क्लियर। चलिए 10% reservation for economic weaker section, जो जनरल कैटेगरी में E D W S category है, जो जनरल कैटेगरी में गरीब होते हैं उनके लिए कौन सा अमेंडमेंट, क्योंकि RIMC में अमेंडमेंट भी आते हैं भाई, तो एक सौ third, one zero third amendment है, ठीक है। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो कौन है भाई? कल्याण चौबे, कल्याण चौबे हैं इसके प्रेसिडेंट। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण, देखो ये अवार्ड है स्वच्छ सर्वेक्षण, बेस्ट स्टेट कौन सा रहा है? तो बेस्ट स्टेट रहा है तेलंगाना, बेस्ट स्टेट रहा है तेलंगाना। ग्रामीण लेवल की बात हुई है, ग्रामीण लेवल की। अगर बात करें क्लीनेस्ट स्टेट, देखो भाई अगर ओवरऑल क्लीनेस्ट स्टेट अर्बन में कैटेगरी में तो कौन सा है? मध्य प्रदेश। और सिटी कौन सा रहा है? स्वच्छ शहर इंदौर। ये हर बार सर्वे आते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आपको याद रखना है, बिल्कुल क्लियर। चलिए बुकर प्राइज बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। बुकर प्राइज, बुकर की बात हो रही है तो इंटरनेशनल बुकर अलग है, बुकर अलग है। तो श्रीलंकन ऑथर कौन है आपका? सेहान, ये है आपका करुणातिलका, क्लियर, स्नेहान करुणातिलका, तिलका, ये नाम है, इसको थोड़ा याद रखना भाई, ठीक है। और इन्होंने कौन सी बुक लिखी है, बुक भी इंपॉर्टेंट है, जाहिर सी बात है, the seven moons of Maali Almeida, clear, Almeida जो भी है, अंडरस्टैंड। तो ये आपको नाम याद रखना, बुकर प्राइज मिला है इनको। चलिए I M T trilateral exercise, तो I M T trilateral exercise, I M is India, M is Mozambique और टी is Tanzania. तो किन के बीच, बीच में हुई है? इंडिया, मोजाम्बिक और तंजानिया। इस तरह के क्वेश्चन आएंगे क्योंकि भाई, क्योंकि देखो पहली बार हो रही है, पहली तो ये I M T India, M is Mozambique, clear, और टी इज आपका तंजानिया। तीनों की कैपिटल याद, मोजाम्बिक की कैपिटल और तंजानिया की कैपिटल याद रखना भाई, मैं नहीं बता रहा हूं अभी आपको, तंजानिया की मोजाम्बिक की मैं नहीं बताऊंगा, तंजानिया की पता होगा, मोजाम्बिक की पता, आप चेक करो, ठीक है, ये आप देखो ताकि आपको याद रहेगी, क्लियर। ये क्वेश्चन आएगा भाई, इस तरह के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। First Indian zero geo heritage site recognise by UNESCO, तो कौन सी है? जियो हेरिटेज साइट की बात हो रही है, तो क्या है आपका? माहमुलू केव। माहमुलू केव कहाँ पे है? मेघालय में। कहाँ पे? मेघालय में।
टारगेट बैच है RIMC RMS Sainik school के, लेकिन जो RIMC के लिए है, जो जून का है, उसके लिए फर्स्ट जनवरी से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। जल्दी से अपने आप को कंफर्म कर लीजिए। 25 सीट है, 25 सीट्स का एक स्पेशल बैच रहेगा। आपको सारी तैयारी कराई जाएगी, डिस्क्रिप्टिव वे में इतनी तैयारी कराई जाएगी जो आपका RIMC में जाने का सपना है वो आपको, उसको आप साकार कर पाएंगे। क्लियर? तो बेस्ट हॉस्टल आपको यहाँ पे मिलेगा, एक बार, एक बार आप हॉस्टल को विजिट करना। 2022 नोबेल पीस प्राइज, सिर्फ नोबेल पीस प्राइज, सारी बात नहीं कर रहा हूं मैं, सिर्फ मैं कर रहा हूं नोबेल पीस प्राइज की। तो किसको मिला? एक तो एनजीओ ऑफ यूक्रेन, एनजीओ है यूक्रेन का, Saint CCL, centre for civil liberties, centre for civil liberties. इसके अलावा दो व्यक्ति और है, एल एस बिलाटस्की और रशियन ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है, ये भी एक एनजीओ है, मेमोरियल। क्लियर? तो एक ये मेमोरियल को है, एक सीसीएल है और एक ये है, ये मिला है इनको पीस प्राइज। ब्रिटिश पीएम कौन बने हैं? नहीं, ऋषि सुनक। क्लियर? लिज ट्रस को हटा दिया उन्होंने, अब ऋषि सुनक है। आ, कुंज ऐप कौन से स्टेट ने लॉन्च किया? कुंज ऐप। कुंज ऐप का मतलब क्या? To prevent cyber crime against children. तो किसका है ये? कुंज, केरला का। क्लियर? तो किसका है ये? केरला का। अंडरस्टैंड? कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा, श्योर शॉट है ये, ये श्योर शॉट है, इसमें एक्सप्लेनेशन नहीं, वो तो फिर हमारी करंट अफेयर की डिटेल वीडियो आती है, वहां से आप देखें। ब्राजील न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं? लूला डा सिल्वा। कौन है? Lula da Silva. Understand? Jair Bolsonaro, Jair Bolsonaro जो थे वो हट गया। First gram panchayat in country to attain full digital literacy. तो फुल डिजिटल लिटरेसी के पलमपुरा, केरला में है पलमपुरा, इसको मिला full digital literacy. State will open world largest safari park. तो किस, अ, राज्य ने प्लान बनाया है कि दुनिया का सबसे बड़ा सफारी पार्क खोलेंगे, 10,000 वर्ग, अ, आपका मीटर के इसका, इस, इसका एरिया है। क्लियर? तो कौन सा है भाई? हरियाणा। क्लियर? हरियाणा। अ, ये हो गया। अ, और, अ, चलिए ये तो हो चुका है वर्ल्ड लार्जेस्ट सफारी, हरियाणा हो चुका है। Country's first twenty four into seven solar powered village. तो भारत का पहला 24 सोलर पावर विलेज कहाँ का है भाई? आपका मोढेरा। मोढेरा कहाँ है? गुजरात में। क्लियर? गुजरात में। वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 में वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड कौन सी सिटी को मिला है? हैदराबाद को, हैदराबाद को। और ट्री सिटी ऑफ इंडिया भी है पहले भाई, ट्री सिटी ऑफ इंडिया पहले ये थी, उसके बाद मुंबई भी बनी थी, ध्यान रखना, Mumbai. Tree city of India two, two, two zero two one के लिए मुंबई थी, ठीक है, और अब इसको हैदराबाद को। नोबेल प्राइज इन लिटरेचर, वो मैंने आपको पीस में बताया था, मैं लिटरेचर में आप देख रहे हैं, लिटरेचर में सिर्फ एक है, तो उनका यहाँ French author Annie Ernaux, French author Annie Ernaux. Target batch है, 25 सीट्स हैं। सिलेक्शन यहां से अगर सिलेक्शन आप यहां जिनका चांस भी कम है, जिनकी तैयारी भी कम है, जिनको लगता है नहीं मैं क्रैक कर पाऊंगा नहीं, एक बार आइए विजिट करिए, इतनी प्रैक्टिस कराई जाएगी आपको, इतनी प्रैक्टिस कराई जाएगी, RIMC आपको आसान एग्जाम लगेगा। और भाई मैं एक, एक बात कह रहा हूँ बच्चों आपको, अगर RIMC क्रैक करने के लिए आपको कोई भी चांस लेना पड़े तो लीजिए, बाद में 8वीं 9वीं में जाके हमेशा जिंदगी भर पछताते रहेंगे, काश मैंने भी RIMC दिया होता।
क्लियर? तो जो आप 10वीं 12वीं के बाद करेंगे वो अभी आप क्यों नहीं करते भाई? आपको तब भी तो एनडीए सीडीएस की तैयारी करोगे या आईएएस की तैयारी करोगे, जब आपको वो मौका अभी मिल रहा है तो वाई आप क्यों नहीं ये चांस लोगे? इस चांस को तो लेना चाहिए। 3 चांस होते हैं RIMC में और कोई भी एक एक चांस इंपॉर्टेंट है। आप इसको 1 जनवरी से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। ये टारगेट बैच है और इसका टारगेट ही सिलेक्शन करवाना है। डूरंड कप, तो डूरंड कप क्या है भाई? तो किस डूरंड कप में क्या है? देखो भाई, बंगलुरु फुटबॉल क्लब ने किसको हराया गया? मुंबई सिटी को। तो जाहिर सी बात है फुटबॉल क्लब की बात हो तो किससे संबंध है डूरंड कप? एक तो ये आता है फुटबॉल से, ठीक है, और बेंगलोर फुटबॉल क्लब की इसमें जीत हुई है। क्लियर? चलिए, India's first antidote against SARS Covid two, antidote का नाम क्या है? विनकोव। कौन सी है? विनकोव। और किसने ये बनाया? विंस बायो प्रोडक्ट्स कंपनी है, उसने बनाई है। तो क्या नाम है? विनकोव 19। Indian army 5 day exercise to test satellite, क्या नाम है इसका? सैटेलाइट को टेस्ट करने के लिए स्काईलाइट, सैटेलाइट को टेस्ट करने के लिए है भाई 5 डे एक्सरसाइज, इंडियन आर्मी की है ये। Country's first dugong conservation reserve, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व, तो कहां पे? तमिलनाडु में। क्लियर? तो right answer is Tamil Nadu. First lunar satellite Danuri, ये पूरी साल के करंट अफेयर में बता रहा हूं, 4 पार्ट रहेंगे, 200 करंट अफेयर रहेंगे, ये आपको अच्छे से देख के जाना, वन लाइनर है, कोई एक्स्ट्रा नहीं बता रहा हूं, सीधा सीधा है। दानूरी, तो दानूरी किसका है भाई? दानूरी है साउथ कोरिया का, और कौन से रॉकेट से इसको छोड़ा गया? स्पेस एक्स से। क्लियर? फर्स्ट लूनर सैटेलाइट है इस कंट्री का, अंडरस्टैंड? चलिए थॉमस कप पे आइए भाई। थॉमस कप पहले तो ये आ जाएगा बैडमिंटन का है ये, सबसे पहले तो ये आता है थॉमस कप किससे? बैडमिंटन से है। इंडिया ने पहली बार जीता थॉमस कप और किसको डिफीट किया? इंडोनेशिया को। तो इंडिया ने डिफीट किया इंडोनेशिया को। और साथ में उबर कप की बात करें तो साउथ कोरिया ने डिफीट किया चाइना को। और उबर कप भी बैडमिंटन का है, थॉमस कप भी बैडमिंटन का है, बस उबर कप किसका है? वुमेन का है, और ये किसका है? मैन का है। ठीक है, ये इसको आप ध्यान रखना, बस बैडमिंटन से संबंध है दोनों का। First state with own internet, तो कौन सा हो गया? केरला। कौन सा है? केरला। नेशनल गेम 2023 के नेशनल गेम कहाँ होंगे? गोवा ने इसके राइट्स मिल गए हैं गोवा के, गोवा को, गोवा को। और गुजरात ने अभी 2022 के कहाँ पे हुए? गुजरात में, गुजरात में। टेंथ ब्रिक्स समिट, तो देखो ब्रिक्स, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ब्रिक्स, ये क्वेश्चन भी आ जाएगा, ब्रिक्स में कौन कौन सी कंट्री है? Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो इसकी जो 10वीं मीटिंग हुई है वो कहाँ पे हुई है? साउथ अफ्रीका में। अब 11वीं कहाँ पे होगी? देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो 10वीं साउथ अफ्रीका, तो 11वीं कहाँ पे होगी? ब्राजील में।
Clear? 100% green, green energy airport, 100% green energy airport कौन सा है? Chhatrapati Shivaji international airport, Chhatrapati Shivaji international airport. साथ में ध्यान रखना इसमें क्या, देखो क्या है, इस चीज को ध्यान रखो, 95% तो हाइड्रो और विंड पावर से चलेगा और 5% सोलर पावर से चलेगा। क्लियर? 95% हाइड्रो और विंड पावर से और 5% सोलर पावर से चलेगा। अडानी ग्रुप ने इसको है ये एयरपोर्ट। और छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस भी इसी को बोलते हैं। साथ में एक बात और ध्यान रखना बच्चों, अगर आ जाए वर्ल्ड का 100% सोलर एनर्जी से चलने वाला एयरपोर्ट तो कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट है केरला में, कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ठीक है, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फुल्ली सोलर पावर्ड है वर्ल्ड का 100% एनर्जी, सोलर एनर्जी से चलने वाला एयरपोर्ट। क्लियर? और ये भी 100% ग्रीन एनर्जी एयरपोर्ट है। India's first indigenous aircraft carrier बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कौन सा है भाई? I N S Vikrant, I N S Vikrant. India's first commercial space situational awareness observatory to track object as small as 10 centimetre in size. तो देखो एक ऐसा ये, अ, सैटेलाइट है जो 10 सेंटीमीटर तक के छोटे ऑब्जेक्ट को भी ट्रैक कर लेगा, ठीक है, जो ऑर्बिटिंग द अर्थ, अर्थ के, अर्थ के चक्कर लगा रहा है, ठीक है। तो कौन सा है भाई, कौन सा सैटेलाइट, ये कहाँ पे हुआ है, ये इसको, इसको कहाँ पे लग-, लगाया गया है, इसको उत्तराखंड में लगाया है, गढ़वाल रीजन में, ठीक है, इसको एस्टेब्लिश किया। और ये कंपनी का नाम रखना, ये स्टार्टअप है, space startup, defence startup, Digantara, space sector startup है दिगांतरा, ठीक है। दिगांतरा स्टार्टअप ने, दिगांतरा कंपनी कह लो इसको आप, ने उत्तराखंड के गढ़वाल रीजन में इसको एस्टेब्लिश किया है। अंडरस्टैंड? लाडली लक्ष्मी स्कीम, बच-, जो गर्ल्स हैं, बच्चे हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए, उनकी एजुकेशन, उनको सब तरह से, अ, सपोर्ट करने के लिए, कहाँ पे? मध्य प्रदेश। 2022 बैलून डे और अवार्ड, बच्चों को तो ये नहीं पता बैलून डो अवार्ड किससे है, तो भाई एक तो ध्यान रखना फुटबॉल से है, ठीक है, फुटबॉल से है, हाईएस्ट अवार्ड है फुटबॉल का। तो किसको मिला इस बार का? करीम बेंजेमा, करीम बेंजेमा, और कहाँ के है? फ्रांस के। क्योंकि इस बार लियोनेल मेस्सी, रोनाल्डिनो, इनको, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इनको नहीं मिला, करीम बेंजेमा इंपॉर्टेंट है भाई ये, क्लियर। चलिए, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन बने हैं नए? आर वेंकटरमनी, आर वेंकटरमनी, के के वेणुगोपाल हट गए। World largest solar power plant कहाँ पे? राजस्थान में लगेगा, जैसलमेर में। कितने का? 600 मेगावाट का। जैसलमेर, जैसलमेर कहाँ है? राजस्थान में। अडानी ग्रुप इसको लगा रहे हैं। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की क्या रैंक है, नंबर 1 कंट्री कौन है, सब देखेंगे। इंडिया की रैंक है 150, नंबर 1 कंट्री आपका कौन सा है? नॉर्वे, ठीक है, ये दोनों याद रखने हैं। और एक एनजीओ, एक एनजीओ है जिसका नाम है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये रिपोर्ट इसके द्वारा पब्लिश की जाती है, reporters without borders, world press freedom index, understand. चलिए, Best aspirational district, NITI Aayog एक रैंकिंग जारी करता है, बेस्ट एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट 2022 के लिए कौन रहा है? हरिद्वार। क्लियर, हरिद्वार। और नीति आयोग के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन सब याद कर लेना, सुमन बेरी, ठीक है, पी अय्यर प्रधानमंत्री इसके चेयरमैन हैं, ठीक है, वाइस चेयरमैन सुमन बेरी, इसके सीईओ पी अय्यर करके हैं, ठीक है। ये सारी चीजें भाई याद रखना, इस तरह क्वेश्चन आएंगे बहुत। Three D printed rocket engine, three D printed rocket engine किसने किया? चेन्नई बेस्ड अग्निकुल स्टार्टअप ने। पहला three D printed rocket engine किसने? अग्निकुल स्टार्टअप है, चेन्नई बेस है। क्लियर। दादा साहब फाल्के अवार्ड 2020 के मिले, कोरोना की वजह से लेट चल रहे हैं, लेकिन आपके कोई एग्जाम में यही आएगा भाई 2020 को ये मत सोचना कि 2020 का 22 का अलग है, यही है 2022 का, समझ लो। आशा पारिक को मिला है। क्लियर, आशा पारिक को। SCO tourism and cultural capital, देखो पहली सिटी बनी है जिसको SCO tourism and cultural capital बनाएगा 2022-23 के लिए, कौन सा है? Our prime minister constituency that is Varanasi. कौन सी है? वाराणसी शहर, उत्तर प्रदेश में है। टारगेट बैच है RIMC का, कंफर्म हो। अगर आपने, आपने ठान ली सिलेक्शन लेने की तो यहाँ से आप हॉस्टल में तो आपको इतनी तैयारी करा दी जाएगी, आप यहाँ पे कमी नहीं बचेगी आपको। क्या करना है, विजिट करना है, इंक्वायरी लीजिए। हमारे जो ऑफिशियल नंबर है seven zero triple eight two seven triple one या nine five two double eight two seven one two one पे इंफॉर्मेशन लीजिए और देखिए कैसे यहाँ पे तैयारी होती है। सारी इन्फॉर्मेशन लीजिए टारगेट बैच के बारे में। इसका टारगेट है RIMC में सिलेक्शन कराना। क्लियर। बर्मिंघम, देखो भाई कॉमनवेल्थ गेम के बारे में तो ऐसे तो हजारों क्वेश्चन बन जाएंगे, लेकिन मैं श्योर शॉट पे जाऊंगा। बर्मिंघम इंग्लैंड में कॉमनवेल्थ गेम हुए 2022 के। भारत की क्या रैंक रही? चौथे नंबर पर रहा भारत, 22 गोल्ड है, 16 सिल्वर है, 23 है। आपको क्या रखना है, एक तो गोल्ड 22 याद रखना है और टोटल मेडल याद रखना है 61। सबसे ज्यादा किसने? ऑस्ट्रेलिया ने जीते। और भारत की क्या रैंक रही? चौथे नंबर पे 61 मेडल जीते। बस ये याद रखने की चीज है। और 2026 के जो कॉमनवेल्थ गेम होंगे, विक्टोरिया, विक्टोरिया कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, ये आपको याद रखनी है बस। यहां से मैं ज्यादा इसमें नहीं बताऊंगा डीप में। साथ में आता है टोक्यो समर ओलंपिक, ये भी इंपॉर्टेंट है। पहले पे कौन सा देश है? अमेरिका रहा था। और भारत की क्या रैंक थी? 48वें नंबर पे। यहां पे देखो, देखो भाई कॉमनवेल्थ में और ओलंपिक्स में क्या हाल है भारत का। गोल्ड सिर्फ एक जीता नीरज चोपड़ा ने, और टोटल मेडल कितने हैं? 7। क्लियर, टोटल मेडल आए थे यहाँ पे 7। अंडरस्टैंड? तो आपको ये याद रखना है। क्लियर, ये आपको याद रखना है, कॉमनवेल्थ गेम में ये हाल है। चलिए, और समर ओलंपिक में ये है और कॉमनवेल्थ में ये। साथ में आपको देखो भाई, साथ में ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या आपका 2024 के समर ओलंपिक पेरिस में होंगे, फ्रांस में, 28 के लॉस एंजलिस अमेरिका में, और 32 के ब्रिस्बेन आपका कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। इसीलिए ये मैंने यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट बता दिया।
Largest producer of wheat and rice, अभी जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कौन सा देश व्हीट और राइस का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है? तो कौन सा है भाई? चाइना। कौन सा हुआ? चाइना। दोनों में चाइना नंबर वन है। क्लियर? चलिए, इटली फर्स्ट फीमेल पीएम कौन बनी है? तो बनी है आपकी Giorgia Meloni. Giorgia Meloni. Italy की कैपिटल क्या है? Rome. India's first avalanche monitoring radar, मतलब एवलांच का मतलब हिम, हिम, हिमस्खलन, जो हिम, जो, अ, पहाड़, उसके हिम मतलब जो बर्फ के बड़े-बड़े पहाड़ होते हैं, तो उसको मॉनिटर करेगा। वो कहाँ पे उसको रडार को लगाया गया है? तो कहाँ पे? सिक्किम में। सिक्किम में इंडियन आर्मी ने लगाया। तो क्लियर। चलिए, रोजर फेडरर रिटायरमेंट इन्होंने ले लिया। बीस ग्रैंड स्लैम इन्होंने जीते थे, बीस, ठीक है, twenty grand slam. Roger Federer कहाँ के? स्विट्जरलैंड के, ये आपको याद रखना। और इनका संबंध किससे है? टेनिस से, ठीक है, टेनिस से याद रखना इनका संबंध। बीस ग्रैंड स्लैम इन्होंने जीते थे। ग्रैंड स्लैम के बारे में क्या रहा वो अलग से कराऊंगा, लेकिन इन्होंने बीस ग्रैंड स्लैम जीते हैं, अंडरस्टैंड। चलिए, साथ में सेरेना विलियम्स, ये कहाँ की है? अमेरिका की, और इन्होंने तेईस ग्रैंड स्लैम जीते हैं और इन्होंने भी, दोनों ने रिटायरमेंट ले लिया। दोनों प्लेयर ने, दोनों एक सदी, एक समझिए कि भाई टेनिस की दुनिया के दोनों ही बादशाह थे, दोनों ने क्या करा, रिटायरमेंट ले लिया है। India's first electric double decker bus, तो क्या नाम है उसका? Switch E I V electric E I twenty two, Ashok Leyland ने बनाई है कंपनी, ये जो बस है। क्लियर, क्या नाम है? Switch E E I V twenty two. India's first स्वच्छ सुजल प्रदेश, स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा है भारत का? तो कौन सा है भाई आपका? Andaman and Nicobar island, Andaman and Nicobar island, Port Blair is the capital. प्रदेश से ये मत समझना, स्टेट है, <laughs> यूनियन टेरिटरी है। क्लियर। चलिए, Emmy award our great national park, इसके लिए एमी अवार्ड मिला है, नेटफ्लिक्स की डॉक्यूमेंट्री है, तो किसको, किसको मिला है भाई? Barack Obama, Barack Obama, former president of United States. Hyderabad liberation day मनाया गया पहली बार कब? सत्रह सितंबर को, क्योंकि सत्रह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को हैदराबाद को, आ, रियासत जो थी उसको भारत में मिला दिया गया था। ऑपरेशन पोलो चला था जिसमें मीर कासिम अली ने सरेंडर किया था। अंडरस्टैंड। चलिए, लार्जेस्ट रबर डैम, इसको कहाँ इनॉग्रेट किया गया? इसको बिहार में, और किस पे? आ, फाल्गु रिवर पे, F A, F A G, Phalgu river या फाल्गु रिवर ऐसी करके गया में, ठीक है, बिहार में। अंडरस्टैंड। पीएम श्री स्कीम किससे संबंध है इसका? इसका संबंध किसके है भाई? स्कूल से है। पीएम श्री स्कीम का संबंध किससे है? स्कूल से। और क्या है full form? PM means PM school for rising India, S school for, S H means school for rising India. PM Shri की फुल फॉर्म भी है। तो क्वेश्चन बन जाएगा पीएम श्री स्कीम का संबंध किससे है, रिलेटेड टू which sector, तो किससे है? एजुकेशन सेक्टर, स्कूल से है। टारगेट बैच मैं दोबारा बता दूं, ट्वेंटी फाइव सीट्स हैं, फर्स्ट जनवरी से क्लास स्टार्ट हो जाएंगी, क्लियर। अगर आपने सीरियसली आप तैयारी करना चाहते हैं RIMC जैसे टफ एग्जाम की, बहुत टफ एग्जाम होता है भाई, इतना आसान नहीं होता इसको क्रैक करना, हर राज्य से एक बच्चा लिया जाना है। तो आप क्या करिए, अपनी सीट को कंफर्म करिए, बुक कर लीजिए और हमारे हॉस्टल में आ जाइए। फिर देखिए सिलेक्शन को कितना आसान बना देंगे हम आपके। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक जरूर कर लीजिए। तीन पार्ट हो आएंगे इसके, अभी टोटल 200 कराऊंगा मैं श्योर शॉर्ट, और मैं आपको ये गारंटी देता हूं दस क्वेश्चन आएंगे इनमें से, कम से कम दस क्वेश्चन। अगर करंट अफेयर इनमें से आई है तो करंट अफेयर के क्वेश्चन आएंगे। करंट अफेयर में अगर 25 क्वेश्चन आ रहे हैं तो 5, 6, 7, 8, 9, 10 क्वेश्चन तक डायरेक्ट यहां से आएंगे। ये श्योर शॉट है, अंडरस्टैंड। कोई डाउट हो इन नंबर पे कॉल करके ले सकते हैं। हमारे ऐप को, वेबसाइट को विजिट करिए, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन लीजिए। Thank you students.